देखे, 2019 में भारतिय जनता पर्टिय और शिवसेना साथ हमें चुनाव लड़ी, माननिय प्रधान मंत्री जी के नित्रुत्व में हमें पूर्ण बहुमत मिला, बीजेपी को 106 सीटे, शिवसेना को 56, 56 सीटे, और कई अन्य लोग हमारे साथ है, 170 तक हमारी मेजोरिटी जा रही थी, माननिय प्रधान मंत्री जी ने चुनाव के दर्मियान भारतिय जनता पर्टि के मुख्य मंत्री का नाम भी आयलान किया था, सबको मंजूर भी था, किन्तु चुनाव के बाद, शिवसेना के नेताओं ने ये निर्णे किया, कि हिंदुर्दे समराठ शिवसेना प्रमूख बाहा साहब ठाकरेजी ने, जिन विचारों का जीवन भर विरोध किया, जीवन भर जिन से लड़ाई की, और जिनके बारे में वो कहते थे, कि अगर इनके साथ जाना पड़ा, तो मेरी दुकान बन कर दूँगा, ऐसे लोगों के साथ एलाइंस किया, और उसके बाद, धाई साल हमने एक सरकार देखी, जिसमें न कोई तत्वत है, न कोई विचार था, न कोई गती थी, न कोई प्रगती थी, जो सरकार चालू इंफरस्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट को बन कर रही थी, जो सरकार लगातार भ्रख्टाचार के आरोपों से लिप्त थी, जिस सरकार के दो मंत्री मनी लॉंडरिंग में जेल में गये, दाउद के साथ रिष्टे, इसका आरोप मंत्री पर लगा, बावजूर उसके जेल में जाने के बार भी, उनको मंत्री मंडल से हटाया नहीं गया, तो एक प्रकार से पतभरष्ट ऐसी सरकार भारतिय जन्ता पार्टी ने जिसको लगातार विरोध किया, ऐसी सरकार शिवसेना के माननिय उद्धो जी के नित्रुतु में कॉंग्रेस न्सीपी की सरकार चली, और इस सरकार के चलते, शिवसेना के विदायकों में बड़ा रोश था, उनको लगता था वापिस वोट मांगने जाना है, और आज तक जो बाते कही उसके विरोध में काम हो रहा है, जिनके खिलाफ जिन्दगी बर लड़े, उनके साथ बैठे, वोट कैसे मांगेंगे, फंड्स मिलते थे, और यह सारी चीजों से बड़ा अंध्रेस था, और उसके चलते, श्री एकनाथ शिंदे जी के नित्रुत में, शिवसेना के विधायकों ने, एक ही मांग की, कि कॉंग्रेस NCP के साथ हम नहीं रह सकते, और यह गड़बंदन तोड़ा जा, किन्तु उनकी मांग मंजूर नहीं हुई, माननिय उद्धो जी ने, हिंदूत्व छोड़ दिया, विचारों को छोड़ दिया, और अपने विधायकों से जारा, कॉंग्रेस और NCP की बात, दिल को लगा कर रखी, और उन्हें ही महत्व दिया, इसके चलते, इन विधायकों ने अपनी आवाज भुलन की, मैं इसको बगावत नहीं कहूँगा, यह आवाज भुलन की, और आवाज भुलन करके, इन विधायकों ने, यह कहा कि आप बहार निकलिये, ने तो हम इनके साथ नहीं रहेंगे, और ऐसे समय, जब सरकार के पास बहुमत नहीं रहा, और मुख्यमंत्री जी ने इस्तिफा दिया, तो हम यह लगातार पिछले डाई साल में कहते थे, कि अंतर भिरोत से भरी हुई सरकार है, ऐसी सरकार है चलती नहीं है, और यह सरकार जब गिरेगी, तो एक अल्टरनेट गवर्मेंट हम देंगे, हम महाराष्ट पर चुनाव नहीं लादेंगे, इसलिए, एकनाथ शिंदे जी के साथ, शिवसेना जो है, शिवसेना के नेता के रूप में, आज उन्होंने मुख्यमंत्री पद के लिए अपना क्लेम माननी राज्यपाल जी को दिया, भारतिय जनता पार्टी के हमारे गुट ने उनको पूरा समर्थन दिया, हमारे 106 और उसके साथ साथ, उनके साथ और हमारे साथ जो इंडिपेंडेंट्स और छोटी पार्टिया है, इन सभी के समर्थन का पत्र, आज हमने सौपा है, और गवर्नर सहाब ने श्री एकनात शिंदे जी को साड़े साथ बजे शपत के लिए नियोता दिया है, आज केवल एक ही शपत होगी, श्री एकनात शिंदे जी की, और फिर हम लोग सारी कारवाई करके उसका एक्सपांचन करेंगे, एक्सपांचन के समय, शिवसे नाके जो विदायक उनके साथ है, उनके इंडिपेंडेंट्स है, हमारे 106 विदायक है, इन में से जो जेश्ट वरिश्ट लोग हैं, जो हमारी पार्टी तै करेगी, या उनकी पार्टी तै करेगी, ऐसे लोगों को मौका दिया जाएगा, और मंत्री मंडल का एक्सपांचन किया जाएगा, मैं इस सरकार को पूरे तरीके से सहयोग करूँगा मैं सरकार के बाहर रहूँगा और इस सरकार को सफल बनाने हितू जो जो चीज करना आवश्यक है ऐसी सारी चीजे हम मिलकर करेंगे मेरा विश्वा से आधरनिया प्रधान मंतरी मोदी जी ने जो विकास का एक नया पर्व शुरू किया है उस विकास के पर्व को धाई साल का जो ब्रेक लगा था वो ब्रेक निकलेगा और फिर से महाराष्ट की प्रगती की एक्सप्रेस यह तेजी के साथ भागेगी और उसके लिए मैं श्री एकनाथ शिंदे जी को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ